Hey hi guys welcome to youtube and welcome to c++ tutorials तो आज की इस वीडियो के निदर हम cover करने वाले हैं scope of variables या आप इसको बोच सकते हैं types of variables तो इससे पहले जो वीडियो थी उसके निदर हमने सिखा था variables के बारे में की variables क्या होते हैं variables के rules सिखे थे हमने और किस तर सी variable को declare किया जाता है various ways हमने सीखे थी variable को declare करने की और भी बहुत सारी बाते जाने थे हमने variables के बारे में अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको suggest करूँगा कि पहले आपको उस वीडियो को देख लिजिए उसके बाद ही इस वीडियो को follow की जूए तो आज की इस वीडियो के लिदर हम जानेंगे types of variables तो हमारे पास two types के variables होते हैं एक होता है local variable एक होता है globe variable तो इन दुन को discuss करेंगे हम उसके बाद practically use करेंगे हम दोने का local variables का भी और global variables का भी तो सबसे पहले आते local variables तो local variables वो variables होते हैं जो की सिर्फ accessible होते हैं कुछ particular functions के लिए suppose कीजिए आपने कोई function बनाया hello name का अब उस hello name के अंदर आपने कोई variable को define कर दिया तो वो जो variable आपने उस hello name के function के अंदर define किया है वही function उस variable का use कर सकता है अब suppose कीजिए आपने एक और function बनाया world name से तो world name के function के अंदर अगर आप use करना जाते हो hello function का कोई variable तो वो चीज़ आप नहीं कर सकते क्यों because आपने उसको locally declare किया हुआ है कहां पर function के अंदर sorry आपने उसको locally declare किया हुआ है अब कोई भी चीज़ अगर आप function के अंदर कोई भी variable को आप declare करोगे तो वो treat किया जाएगा as a local variable अगर आप चाहते हो कि वही variable function one में भी काम करें और function two में भी काम करें function hello में भी काम करें और function world में भी काम करें तो आपको create करना पड़ेगा global variable तो global variable आपको create करना पड़ेगा और तबी जो हैं, दोनो functions, उस variable को क्या करपाएंगे assess करपाएंगे, तो यह थी दोनो की definitions तो local variables, वो variables होते हैं, जिनको सिरुफ assess करपाता है, कोई particular function वही function, जिसके अंदर वो variables define किये गये होते हैं, यानि कि declare किये होते हैं, और global variables, वो variables होते हैं, जिनको कोई भी function कोई भी function बड़े आराम से easily क्या कर पाता है assess कर पाता है यहनकी use में ले पाता है तो अब सीखते हैं किस तरह से हम declare करते हैं global variables और local variables को यहां पर charging घतम होगी तो इसको में charging पर लगा लूँ टाडा चार्जिंग पर लग गया लग तो जान चीजिए एक मिनट बास और यह charging पर लग गया तो अब यह charging पर लग गया तो चलिए अब practical करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो एक basic सा structure में ने create करके रखा हुआ है तो यहां पर हम सबसे बेले क्या create करेंगी function create करेंगे तो अभी आप लोगों को function के बारे में जातो कुछ पता नहीं होगा क्योंकि बताया नहीं है लेकिन example के लिए local variables को समझाने के लिए मैं यहां पर function create करूंगा तो यहां पर हम wide function create करते हैं को कि function का नाम मैंने function नहीं दे दिया तो मैं इसका नाम दे देता हूँ function underscore 1 तो function 1 मैंने बना दिया यहां पर इसके नदर हम क्या बनाएंगे variables declare करेंगे int नाम का a जिसके नदर मैंने दे 10 value और एक और variable यहां पर create करते हैं int b इसके नदर मैंने value दे 20 उसके बाद एक और variable यहां पर declare करते हैं int sum तो अब यहां पर हम करेंगे sum a equal to a plus b okay तो यह जो example है यह local variables का okay फिलाल हम local variables करेंगे okay और यहां पर sum को हम क्या करवा देंगे print okay तो इसको मैं last mail ले जाता हूं okay तो यहां पर इसको मैं declare कर दिया function को हमारे okay function हमने बना दिया sum का तो a plus b करेगा यह और result हमको देगा यह 30 okay तो अब यहां पर हम लिखते हैं wide function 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 1 और parenthesis और semicolumn okay और सबसे top पे भी हमको क्या देना पढ़ेगा wide function ताक इसको पता लग जाए कि हमने इस नाम का function create कर रखा है okay अब इसको execute कर देंगे okay और हमारे पस result आना चाहिए 30 okay और जैसे कि मैंने आपसे कहा था okay हमने local variables create किया है okay तो हमने जो function 1 create किया है okay इसके अंदर हमने 2 variables create किया है okay तीन variables basically a,b,c okay और sum okay तो यह जो variables हैं यह सिर्फ accessible है function 1 के लिए okay सिर्फ और सिर्फ function 1 इसको assess कर सकता है okay अगर आप इस a की value को print करवाना जाते हो suppose कीजिए a की value को print कराना जाते हो okay इस function के बाहर okay यानकि function के बाहर हम cout का use करेंगे और a लिख दिया मैंने यहां पर okay तो अब आपको error मिल जाएगा यहां पर refresh और यहां पर error मिल गया क्यों because जो a नाम का जो variable हमने create किया है यह सिर्फ और सिर्फ काम करेगा function 1 के लिए okay इसको आप बाहर कहीं पे भी यूज में नहीं ले सकते हो okay अगर आप चाते हो कि int a हर जगा काम करें हर function में काम करें okay और main में भी काम करें तो आपको क्या करना पड़ेगा इसको globally declare करना बहुत easy है okay तो आप क्या करेंगे इस int a को cut कर लेंगे यहां से और इसको main function के बाहर आप लिख सकते हो okay main function के बाहर आपने लिख दिया इसको int a equal to 10 तो अब यह क्या बन गया एक global function बन गया है हमारे पास तो अब क्या होगा जो हमारा function 1 है यह इस variable को assess कर सकता है और जो हमारा simple sascau main function के लिखा हुआ okay वह कि इसको क्या कर सकता है assess कर सकता है क्या क्योंकि यह global variable है और global variable को सबहें सारे-सारे functions क्या कर सकते हैं, assess कर सकते हैं, compile and run तो compile and run, okay, तो result आना चाहिए 30 and 10, okay तो यहां पर आगया 30 and 10, okay तो मैं क्या कर देता हूँ, यहां पर मैं इसको नीचे ले आता हूँ, okay and, okay तो अब उपर 30 लिखा हुआ आएगा और नीचे 10, जो भी 1 के इंदर value होगी, okay तो 10 आगया, okay, तो इस तरह से यह चीज़े काम करती हैं, basically हमारे बास, okay तो global variables, वो variables होते हैं, okay, जिनको कोई भी function assess कर पाता है बिना कोई रुकावट से, okay, और local variables, वो variables होते हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ, declare किया होता है किसी particular function के लिए, okay किसी particular function के लिए, okay, और वो ही function क्या कर सकता है, assess कर पाता है उन variables को जैसा कि यहां पर हो रहा हमारे बास, okay, function 1 बनाया हो है, हमने, okay, और इसके अंदर क्या-क्या variable है बी नाम का, और सम नाम का, okay, अगर मैं, बी का use करना चाहूं, main में, okay, बी का use करना चाहूं, main function में अपने, okay तो मैं इसको नहीं कर पाँगा, क्यों, बिकाॉज यह क्या है, एक local variable है, और local variable को कौन assess कर सकता है, जिसका वो part है, तो यह किसका part है, function 1 का part है, okay तो सिर्फ function one इसको assess कर सकता है, मैं assess नहीं कर सकता, तो इसलिए मुझे error लेकिन a को मैं assess कर सकता हूँ, क्यों, because a जो है, एक global variable है, और ये बाहर declare किया गया है, main function के उपर, तो ये क्या कर जाएगा, ये run कर जाएगा, तो इस तरह से जो है, अक्ताम करता है local variable और global variable हमारे पास, तो I hope आपको समझाया हो, so कोई भी question हो, तो आप comment section में बोल सकते हो, okay, मैंने पूरी कोशिश की, सही से समझायने की, okay, अगर नहीं समझाया हो, तो आप comment section में बोल सकते हो, okay, so thank you so much for watching this video, please like, share and subscribe, कोई question हो, तो comment section में बोल सकते हो, और previous videos को आप follow कर सकते हो, description में आपको सारी के जारी links available है, हर एक चीज़ की, okay, bye, take care.